भजनलाल शर्मा ओटीएस में मौजूद हैं और लोगों से मुलाकात कर रहे हैं। पिंडवाड़ा विधायक समाराम सीएम से मिलने पहुँचे हैं। बीजेपी नेता ज्योति खंडेलवाल भी ओटीएस पहुँची है। करीब नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर बीजेपी मुख्यालय के लिए निकलेंगे मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा। तो आपको बता दें, लोगों से, विधायकों से मेल मिलाप का कार्यक्रम उनका लगातार जारी है। जनसुनवाई कार्यक्रम कर रहे हैं और अभी बीजेपी नेता ज्योति खंडेलवाल ओटीएस पहुँची हैं। करीब पौने दस बजे यानी नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर बीजेपी मुख्यालय के लिए निकलेंगे मुख्यमंत्री और पूर्व पीएम atalbiharivajpayee की स्मृति में आज उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे। फिलहाल मुख्यमंत्री ओटीएस में मौजूद हैं और लगातार उनका लोगों से मिलने का सिलसिला जारी है, जनसुनवाई कर रहे हैं, विधायकों को समय दे रहे हैं। और इस पर अधिक जानकारी देने के लिए हमारे संवाददाता अमित भारद्वाज लाइव जुड़ चुके हैं हमारे साथ में। अमित, हम ये देख रहे हैं कि जब से सीएम पद की शपथ लिए लगातार लोगों से मिलने का उनका सिलसिला जारी है, जनसुनवाई कार्यक्रम कर रहे हैं, ओटीएस में फिलहाल मौजूद है और अभी भी लोगों से मिलने का सिलसिला जारी है, विधायक पहुँचे हुए हैं, क्या कुछ जानकारी?
जी बिल्कुल शालिनी, आपने बिल्कुल सही कहा कि जिस तरीके से जिस दिन से शपथ ली है, शपथ लेने के बाद से, या हम यूं कहें कि जिस दिन मुख्यमंत्री पद के लिए घोषणा हुई उसके बाद से ही मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा आम लोगों के बीच में है, आम लोगों से लगातार मिल रहे हैं। आज भी पच्चीस दिसंबर है, पच्चीस दिसंबर को स्वर्गीय atalbiharivajpayee जी की जयंती होती है, उसके लिए कार्यक्रमों में आगे जाना है। उससे पहले सुबह अल सुबह से ही यहाँ पर ओटीएस में मौजूद है मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और यहाँ पर आम लोगों से मुलाकात कर रहे हैं। कुछ खास लोग भी उनसे लगातार मिलने आ रहे हैं, आ, कुछ विधायक यहाँ पर मिलने आए हैं, कुछ बीजेपी के बड़े नेता यहाँ पर उनसे मिलने आए हैं, उनसे लगातार मिल रहे हैं और आम लोगों से भी यहाँ पर भजनलाल शर्मा मिल रहे हैं। यहाँ से उनका करीब नौ पैंतालीस बजे निकलने का कार्यक्रम है। यहाँ से सीधा भारतीय जनता पार्टी के जो मुख्यालय है वहाँ जाएंगे और वहाँ पर atalbiharivajpayee जी की जयंती के अवसर पर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे। जी
जी अमित, फिलहाल कौन कौन मौजूद है वहां पर?
देखिए, बात करें तो पिंडवाड़ा आबू के सिरोही से, सिरोही जिले की पिंडवाड़ा विधानसभा से वहाँ के जो एमएलए हैं समाराम गरासिया, वो यहाँ पर पहुँचे हैं। वहाँ के जिलाध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी के वो यहाँ पर पहुँचे हैं। पूर्व में कांग्रेस में रही और वर्तमान में बीजेपी में, जो बीजेपी में रही नेता ज्योति खंडेलवाल, वो यहाँ पर अभी अपने क्षेत्र के लोगों के साथ में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा से मिलने पहुंची है। इसके अलावा तमाम भारतीय जनता पार्टी के जो बड़े नेता कुछ जो उनसे मिलने आए हैं, बाहर से मिलने आए हैं, चूंकि आज छुट्टी का दिन है, पच्चीस दिसंबर है, क्रिसमस है, छुट्टियों का दिन चल रहे हैं, तो लोग बाहर से उनसे काफ़ी संख्या में यहाँ पर मिलने आ रहे हैं।
जी।
और लगातार कल भी हमने जिस तरीके से देखा था मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा यहाँ पर पूरे दिन भर छुट्टी का दिन था, संडे था, यहाँ पर घर पे ही मौजूद रहे और यहाँ पर लोगों से मुलाकात की। वही सिलसिला आज भी लगातार जारी है। अभी मुख्यमंत्री यहां से निकल करके बीजेपी ऑफिस जाएंगे।
जी
भारत बीजेपी ऑफिस के बाद में उनके आगामी कार्यक्रम है और उसके बाद में दोपहर में वापस ओटीएस स्थित अपने अस्थायी निवास पर आएंगे और वहां लोगों से मुलाकात करेंगे।
जी बिल्कुल अमित, हम ये बात जानते हैं कि वो एक असाधारण कार्यकर्ता के रूप में काम करते रहे और सीएम बन गए और अब उनसे विधायकों के मिलने का सिलसिला भी लगातार जारी है।
जी
तो क्या कुछ मायने निकाल सकते हैं कि अपनी समस्याओं को लेकर बातचीत करने पहुंचे हैं या आज atalbiharivajpayee जी की जो जयंती है उस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए लगातार पहुंच रहे हैं विधायक उनके पास?
जी बिल्कुल, इस, इस बात से बिल्कुल नकारा नहीं जा सकता कि आज atalbiharivajpayee जी की जयंती है। इस दिन को 2014 से ही भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में सुशासन दिवस के रूप में मनाती है और विभिन्न तरीके के इसमें कार्यक्रम होते हैं। कल जिस तरीके से हमने देखा कि बीजेपी की एक बड़ी वर्चुअल वार्ता हुई, अपने कार्यकर्ताओं के साथ में वार्ता हुई, उसमें निर्देश दिया गया कि प्रत्येक बूथ स्तर तक सुशासन दिवस के जो कार्यक्रम है वो कार्यक्रम करवाए जाएंगे।
जी
तो बिल्कुल माना जा सकता है कि कुछ नेता जो यहाँ पर आ रहे हैं उस कार्यक्रम से संबंधित भी आ रहे हैं। उसके अलावा नए मुख्यमंत्री बने हैं, राजस्थान को नए मुख्यमंत्री मिले हैं, तो कुछ लोगों को बधाई देने का तांता लगा हुआ है। वहीं अगर हम बात करें तो कुछ ही दिनों में नई सरकार आई है, मंत्रिमंडल बनने वाला है, नया मंत्रिमंडल आने वाला है, तो उसको लेकर के बातचीत करने के लिए कुछ नेता यहाँ पर लगातार पहुंच रहे हैं और कुछ राजनीतिक नियुक्तियां जो होनी है तो उन नियुक्तियों को ध्यान में रखते हुए भी लोग यहाँ पर लगातार मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा से मिलने पहुंच रहे हैं और उन्हें अपने।
जी बिल्कुल अमित, बिल्कुल अमित, दोबारा जुड़ेंगे आपसे और अपडेट लेंगे। जी अमित, दोबारा जुड़ेंगे आपसे और अपडेट लेंगे। फिलहाल तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।